Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग अपने financial management चैप्टर की case studies को कवर करेंगे। इससे पहले वाले पार्ट में गाइस इस चैप्टर की वर्किंग कैपिटल और फिक्स कैपिटल को लेकर केस स्टडी कराई गई थी, बट आज के इस वीडियो में मिक्स हम करेंगे, यानी कि फुल चैप्टर को कवर करेंगे, सारे चैप्टर के हर एक कंसेप्ट को कवर करेंगे। तो ये case studies काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस, ज़रूर इसे अच्छी तरीके से समझना। इससे पहले गाइस ये केस स्टडी स्टार्ट कराऊँ, आप अपनी बुक खोल लो। बुक के साथ आपको हर एक कंसेप्ट रिवाइज होना चाहिए ताकि आप केस स्टडी पढ़ते ही पता लगा सको किस बारे में बात हो रही है। तो सबसे पहले गाइस केस स्टडी पढ़ते हैं। <coughs> Which two components affecting a dividend, dividend decision have been highlighted in the above paragraph? तो आपको पता है डिविडेंड डिसीजन के बहुत सारे फैक्टर्स हैं, उनमें से ये दो फैक्टर की बात कर रहे हैं जो इन्होंने केस स्टडी में दी है, जिसमें से Medline Pharmacy Limited has been earning handsome profit for the last many year consecutively. Company मतलब कंपनी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कमा रही है, पहली बात तो उन्होंने ये कही है। Company has to decide about the dividend to be declare this this year. वो कहते हैं कि भाई इस साल तो हम डिविडेंड डिक्लेयर करेंगे करेंगे। Company has enough goodwill in the market, market में बहुत अच्छी रेपुटेशन है। As such it is not all difficult for it to arrange capital in the capital market. और ना ही उन लोगों के लिए गाइस डिफिकल्ट है कि भाई कैपिटल मार्केट से पैसा उठाना, वो आराम से उठा सकते हैं। Keeping in view all these factor, company decide to increase last year dividend by 20%. Company कहती है भाई लास्ट ईयर का जो हमारा डिविडेंड था वो अब हम 20% ज़्यादा देंगे। भाई ऐसा वो क्यों कर रही है? क्योंकि काफ़ी अच्छा कमा रही है, उसकी मार्केट में पोजीशन अच्छी है, तो इस वजह से वो ऐसा कर रही है। तो कौन से दो कंपोनेंट है जो ये डिसाइड करवा रहे हैं कि ये डिविडेंड अच्छा देंगे? First is the stability of earning guys, क्योंकि वो काफ़ी टाइम से अच्छा कमा रहे हैं, ठीक है, उन्होंने बोला काफ़ी ईयर, लास्ट मेनी ईयर से वो अच्छा कमा रहे हैं, तो स्टेबिलिटी ऑफ अर्निंग ये डिसाइड कराता है कि वो डिविडेंड अच्छा बांटने वाले हैं। सेकेंड गाइस, वो जो 20% एक्स्ट्रा भी क्यों दे रहे हैं? क्योंकि वो एक्सेस टू कैपिटल मार्केट, यानी कि उनको कैपिटल मार्केट से जब पैसा उठाना होगा वो उठा सकते हैं, तो ज़्यादा जोड़ के चलने की ज़रूरत नहीं है। तो दो फैक्टर जो यहाँ हाईलाइट हो रहे हैं गाइस, एक तो जो उन्होंने बोला अपनी अर्निंग के बारे में, दूसरा उन्होंने जो बताया गाइस कि वो मार्केट में बहुत इजीली पैसा उठा सकते हैं उसकी वजह से। तो ये दो फैक्टर्स हैं जिनका जिक्र किया जा रहा है। इसके लिए गाइस आपको ये फैक्टर्स पहले पता होनी चाहिए, और अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको सिर्फ एक सजेस्ट कर सकती हूँ कि इसकी वीडियो ज़रूर देखना। प्लेलिस्ट में, अ, Business Studies की मेरी प्लेलिस्ट में हर एक टॉपिक को कवर किया गया है, ज़रूर वीडियो देखिएगा ताकि हर एक कंसेप्ट आपके माइंड में अच्छी तरीके से बैठ जाए, ठीक है। अब इसके बाद गाइस वो बोलते हैं also state one more such factor, तो आप कोई भी और फैक्टर बता सकते हैं, अमाउंट ऑफ अर्निंग बता सकते हो, उनकी कैश फ्लो पोजीशन बता सकते हो, बहुत सारे फैक्टर्स हैं, राइट। इसके बाद नेक्स्ट जो केस स्टडी है guys, identify the financial concept discussed in the above para, also state the objective to be achieved by the use of financial concept. तो वो हमसे कोई फाइनेंशियल कंसेप्ट की बात कर रहे हैं कि बताओ, तो चलो केस स्टडी पढ़ते हैं फिर ही बताएंगे हम। Somnath limited is engaged in the business of export of garment. भैया सोमनाथ का किस चीज़ का काम है? सोमनाथ लिमिटेड का एक्सपोर्ट करने का, गारमेंट को एक्सपोर्ट करते हैं, वो बाहर भेजते हैं। In the past the performance of the company had been up to the expectation, जितना उन्होंने सोचा बहुत अच्छा काम किया। In the line with the latest technology the company decided to upgrade it machinery. Company कहती है भैया हमें अपनी मशीनरी को अपग्रेड करना है, ठीक है। For this the finance manager Dalmia estimated the amount of fund required and the timing. Dalmia कहता है, जो कि कौन है, फाइनेंस मैनेजर है, वो एक डिसाइड करते हैं कितना अमाउंट चाहिए और कब चाहिए होगा। This will help the company in linking the investment and the financing decision on a continuous basis. देखो मैंने अभी आधी केस स्टडी पढ़ी है, बट मैं कंसेप्ट पता चल चुका है मुझे कि किस बारे में बात कर रहे हैं। तो अगर आपने इस चैप्टर को अच्छी तरीके से पता पढ़ रखा है तो आप थर्ड फोर्थ लाइन तक आते आते बता दोगे ये किस कंसेप्ट की बात कर रहे हैं। उसके बाद this will help the company in linking the investment and the financing decision on a continuous basis. Dalmia therefore begin with the preparation of a sale forecast for the next 4 year. He also collected the relevant data about the profit estimate in the coming year. उसने तो सब कुछ भैया तैयारी कर लिया है, उसने आ, क्या कहते हैं अपने डिसीजंस को भी वो कर लिया, सेल फोरकास्ट भी बना ली है, उसने डेटा पूरा का पूरा प्रॉफिट एस्टिमेट कर लिया है। उसके बाद वो कहते हैं by doing this he wanted to be sure about the availability of a fund from the internal source of business. और वो ये भी डिसाइड कर लेता है कि इंटरनली हमारे पास कितना पैसा है। For the remaining fund he is trying to find out alternative source from outside, और जितना पैसा नहीं है वो हम बाहर से कहाँ से लेने वाले हैं। तो गाइज यहाँ पर सिर्फ फाइनेंशियल प्लानिंग की बात करी जा रही है, तो अगर आपने फाइनेंशियल प्लानिंग कंसेप्ट पढ़ा है तो आपको पता होगा फाइनेंशियल प्लानिंग का मेन मकसद ये होता है कि हमें फंड अवेलेबल रहे एट द राइट टाइम, ना ही हमारे पास ज़्यादा फंड रेज हो और ना ही कम हो, हमारे पास फंड अवेलेबिलिटी होनी चाहिए एट अ रीजनेबल कॉस्ट। यानी कि बहुत, देखो पैसा तो आप कभी भी उठा सकते हो, लेकिन पैसा ज़्यादा कॉस्ट पे उठाने से कंपनी को नुकसान होता है। तो यहाँ पर जो बात करी गई है फाइनेंशियल प्लानिंग की एक्चुअल में बात करी गई है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे फाइनेंशियल प्लानिंग के बारे में लिखना है। अगर फाइनेंशियल प्लानिंग की गाइस मैं डेफिनेशन बताऊं बुक में, it aims at enabling the company to tackle the uncertainty in respect of availability and timing of the fund and help in smooth functioning of all organization. तो यानी कि बेसिकली जो हमारा फाइनेंशियल प्लानिंग होता है वो यही कहते हैं कि सही समय पर पैसा अवेलेबल हो जाए, एट अ रीजनेबल कॉस्ट हो गाइस, और ना ही ज़्यादा पैसा हमारे पास होना रेज होना चाहिए कि आइडियल पड़ा रहे। तो सही पैसा होना चाहिए सही समय पर, यानी कि जितना चाहिए उतना, ना ज़्यादा ना कम। तो यहाँ पे फाइनेंशियल प्लानिंग के बारे में ये बात कर रहे हैं। अब ये बोलते हैं कि also state the objective to be achieve by use of financial concept. अब वो ये ऑब्जेक्टिव गाइस कैसे पूरा कर सकते हैं।
तो देखो फाइनेंशियल प्लानिंग के मेनली दो ऑब्जेक्टिव होते हैं, to ensure availability of a fund whenever required, यानी कि जब भी हमें पैसा चाहिए हमारे पास अवेलेबल हो। Second, to see the firm does not raise resource unnecessarily, कि भैया फर्म ये भी चेक करना कि फर्म ज़्यादा पैसा ना रेज कर ले, क्योंकि ज़्यादा पैसे की कॉस्ट भी बियर करनी पड़ेगी, प्लस वो पैसा आइडल पड़ा रहेगा, कहीं यूज़ नहीं हो पाएगा, जो कंपनी के लिए नुकसानदायक सिचुएशन होती है। तो फाइनेंशियल प्लानिंग के दो मेन ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं कि हमें जब पैसे की नीड है to ensure availability of a fund whenever required and to see that the firm does not raise resource unnecessarily. ठीक है, तो ये केस स्टडी में बात करी गई है और फाइनेंशियल प्लानिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जिसकी आपको इंपॉर्टेंस भी पढ़नी है और बहुत आसान सी इंपॉर्टेंस है, छः सात लाइन्स है बस और बहुत आसान है गाइज। इसके बाद आगे बढ़ते हैं गाइज हम अपनी थर्टीन केस, मतलब थर्टीन कह रही हूँ, थर्ड केस स्टडी पर। Identify the financial concept discussed in the above para. Again ये कोई फाइनेंशियल कंसेप्ट सी कंसेप्ट की हमसे बात कर रहे हैं। Also state any two point of importance of the financial concept. Okay, so Ramnath Limited is dealing in a import of organic food items in a bulk. Ramnath भाई पहले एक्सपोर्ट की केस स्टडी थी, अब इंपोर्ट की आ गई है। The company sell the item in a smaller quantity in attractive packaging. तो आप समझ सकते हो पैकेजेस में वो बहुत अच्छी अट्रैक्टिव पैकेजेस के साथ कम कम क्वांटिटी बेचती है। Performance of the company has been up to the expectation in the past, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही है। Keeping up with the latest packaging technology, the company decide to upgrade its machinery. Company कहती है भैया मशीन हम नई अपग्रेड करेंगे। For this the finance manager of the company mister Vikrant, जो भी नाम है, estimated the amount of fund required and the timing. Mister Vikrant decide करते हैं कि हमें कितना फंड चाहिए और किस टाइम पर चाहिए। अब आपको पता ही चल गया किसके बारे में बात हो रही है गाइस, फाइनेंशियल प्लानिंग की। This will help the company linking the investment and the financing. Again वही लाइन, क्योंकि फाइनेंशियल जो गाइस हम लोग प्लानिंग करते हैं, क्योंकि इन्होंने इस केस स्टडी में पूछा है, तो देखो फाइनेंशियल प्लानिंग कंसेप्ट की बात हो रही है और पूरी केस स्टडी पिछले वाले जैसी है कि उसने पूरी सेल फोरकास्ट कर ली, डाटा इकट्ठा कर लिया, पूरी केस स्टडी वही है, आप पढ़ सकते हो। ठीक है, तो इन्होंने फाइनेंशियल प्लानिंग की बात ये लोग कर रहे हैं। और अगर मैं इसकी इंपॉर्टेंस बताऊंगा, it helps the firm to prepare for the future, it link the investment decision with the financing, it helps in avoiding the business shocks and surprises. यानी कि जब आप पैसे को मैनेज करके चलते हो, आप फ्यूचर के लिए अपने आप को प्रिपेयर करते हो, आप अपने डिसीजन के इन्वेस्टमेंट डिसीजन को लिंक कर पाते हो फाइनेंस से कि कहाँ से आएगा, कैसे आएगा, तभी आप इन्वेस्ट कर पाते हो। और ये आपको बिजनेस शॉक्स एंड सरप्राइजेस से बचाता है। It links the present with the future. ठीक है, ये आपके प्रेजेंट को फ्यूचर से जोड़ता है, यानी कि आपको कहाँ जाना है उससे। It reduce the waste and duplication of efforts. ठीक है, तो ये सारी इंपॉर्टेंस है और बहुत आसान सी है, तो आप अच्छी तरीके से इसे पढ़ सकते हो। नेक्स्ट केस स्टडी पे पहुंचते हैं गाइस, जो काफ़ी छोटी सी है। इसमें आइडेंटिफाई करना है the factor affecting dividend decision. Dividend decision को कौन सा फैक्टर अफेक्ट करता है, which allow Neon Bank to impose restriction on the payment of dividend by Venus Limited. Okay, अब देखो वीनस लिमिटेड के बारे में केस स्टडी है। As a part of its capital structure Venus Limited had a 50 lakh as equity share capital. Venus Limited के पास कितने हैं गाइस? 50 लाख रुपए इक्विटी शेयर कैपिटल है और उन्होंने लोन भी ले रखा है 20 लाख का नियॉन बैंक से। Okay, on earning a good profit Venus Limited decided to give dividend to the equity share holder. Venus Limited अच्छा कमाता है और वो बोलते हैं कि भाई मुझे तो डिविडेंड देना है to equity share holder, but were surprise when the Neon Bank impose restriction on the payment of dividend. But वो सरप्राइज हो जाता है कि भाई नियॉन बैंक जो है उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा रहा है। But were surprise when the Neon Bank impose restriction on the payment of dividend. तो यहाँ पर कौन सा डिविडेंड, अब देखो आपको वो क्वेश्चन, अ, अ, समझ आएगा। Identify the factor affecting dividend decision which allow Neon Bank to impose restriction. Neon Bank कौन होता है रिस्ट्रिक्शन लगाने वाला? तो गाइस नियॉन बैंक से उन्होंने लोन ले रखा है, उनका एक कॉन्ट्रैक्ट बन रखा है जिसकी वजह से वो रिस्ट्रिक्शन लगा रहा होगा, वरना, वरना कोई हिम्मत नहीं थी उसकी। तो यहाँ पे कॉन्ट्रेक्चुअल गाइज आपके एग्रीमेंट आ जाएगा, कॉन्ट्रेक्चुअल कॉन्स्ट्रेंट आ जाएगा, जिसकी वजह से हम लोग डिविडेंड देने से रुक जाते हैं क्योंकि हमारा किसी और के साथ कॉन्ट्रैक्ट हो रखा है कि भैया पैसा हमें आएगा या व्हाटएवर, ये कॉन्ट्रैक्ट है कि हम डिविडेंड बांटेंगे नहीं बांटेंगे या कितना बांटेंगे। तो कोई हम पे तभी रोक लगा सकता है जब हमारा उनसे कोई कॉन्ट्रैक्ट हो रखा है। तो यहाँ पर डिविडेंड का कौन सा फैक्टर है? कॉन्ट्रैक्ट, अ, कॉन्ट्रैक्चुअल कॉन्स्ट्रेंट, जिसकी वजह से बेचारे इस कंपनी को रुकना पड़ रहा है। Also write two other factor affecting dividend decision. तो डिविडेंड डिसीजन को और कौन से हैं? अमाउंट ऑफ अर्निंग है, स्टेबिलिटी ऑफ अर्निंग है, कैश फ्लो पोजीशन है, बहुत सारे फैक्टर्स हैं गाइस जो ये डिसाइड करवाते हैं, राइट। इसके बाद हमारी नेक्स्ट केस स्टडी है जिसमें इन्होंने हमसे पूछा है in the light of the above identify the three factor affecting the capital requirement of a steel own enterprise, state with reason whether the factor are identified above. Okay, और हमें हाई वर्किंग कैपिटल या लो वर्किंग कैपिटल चाहिए होगी। तो स्टील ऑन एंटरप्राइज एक manufacturing a high quality steel utensils. The demand for steel is rising as people are getting aware that the plastic is not good enough. भाई स्टील की डिमांड बढ़ रही है क्योंकि प्लास्टिक अच्छी नहीं है। This has led to increase in the production of steel utensils. अब लोग स्टील के बर्तन खरीदने लग गए। To encourage sale, Steel Loan Enterprise declare a liberal credit policy which allow 3 months credit to its wholesaler buyers. उन्होंने अपने बायर्स को उधार पे सामान देने लग गए, वो भी 3 महीने तक का उधार। तो गाइज अब ऐसे केस में कौन से फैक्टर्स है जो वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट के बारे में बता रहे हैं? तो सबसे पहला तो guys nature of a business, यहाँ पे बिजनेस मैन्युफैक्चरिंग है, ठीक है, और ऐसे बिजनेस मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस को ज़्यादा कैपिटल की नीड होती है, ज़्यादा वर्किंग कैपिटल की। सेकंड गाइस क्रेडिट अलाउड, यानी कि ये क्रेडिट अलाउ कर रहे हैं दूसरी कंपनीज को, तो यानी कि इनको 3 महीने तक कोई पैसा नहीं आएगा, तो इन्हें वर्किंग कैपिटल ज़्यादा मेंटेन करके चलनी पड़ेगी। थर्ड गाइस यहाँ पे बात करें कि वो अपने बिजनेस को इंक्रीज करना चाहते हैं, ठीक, टू एनकरेज द सेल, तो यहाँ पर स्केल ऑफ ऑपरेशन वो बढ़ा रहे हैं, तो स्केल ऑफ ऑपरेशन अगर बड़ा होगा ज़्यादा पैसा चाहिए होगा वर्किंग कैपिटल के लिए, तो उन फैक्टर्स की यहाँ पे बात करी जा रही है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं गाइस नेक्स्ट केस स्टडी पर। Identify the factor affecting dividend decision being highlighted in above situation. Dividend decision का कौन सा फैक्टर है जो यहाँ पर बात करी जा रही है। Coby Limited is an 87 year old reputed consumer goods company. Okay, 87 year old का कंज्यूमर नहीं है, कंपनी है Coby Limited. It is known for offering a good quality electronic product at reasonable price. ठीक है, अच्छे प्रोडक्ट और सस्ते दामों पर। It has branches all over India. It has a large shareholder base. बहुत सारे शेयर होल्डर, अच्छा बेस है उसका। The shareholder desire that some dividend is paid every year on their investment desire. Uh, मतलब जो भी शेयर होल्डर्स हैं वो कहते हैं कि भैया हमें तो रो-, हर साल कुछ डिविडेंड तो दो, हमारी तो इनकम है वो। ओके, आगे companies management understand that it is important to keep the shareholder happy and satisfied. तो कंपनी इस चीज़ को समझती है भैया हमें अपने शेयर होल्डर्स को हैप्पी और सेटिस्फाइड रखना है। As a matter of policy, they declare a certain amount of dividend every year out of profit rather than reinvesting the whole as a retained earning. तो कंपनी कुछ अमाउंट प्रॉफिट डिक्लेयर कर देती है, सारा पैसा जोड़ के नहीं चलती। तो यहाँ पे गाइस किस फैक्टर के बारे में बात कर रहे हो, कंपनी ऐसा डिसीजन क्यों ले रही है? स्टेबिलिटी ऑफ अर्निंग की वजह से नहीं, अमाउंट ऑफ अर्निंग की वजह से नहीं, शेयर होल्डर प्रेफरेंस की वजह से, क्योंकि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कि आप डिविडेंड दोगे या नहीं। शेयर होल्डर ने अगर आपके साथ कोई एग्रीमेंट कर रखा है या शेयर होल्डर आपके चाहते हैं तो आपको देना पड़ता है गाइस, क्योंकि आपको शेयर होल्डर्स को खुश करके चलना पड़ेगा, अदरवाइज आपकी कंपनी के शेयर प्राइजेस मार्केट में डाउन हो जाएँगे, शेयर होल्डर्स हैप्पी नहीं रहेंगे। तो इसलिए आपको शेयर डिविडेंड पर, अ, नहीं, डिविडेंड शेयर्स पर देना पड़ेगा। इसके बाद गाइस नेक्स्ट केस स्टडी है identify and explain the three factors highlighted above with the which affect the working capital requirement. तो ये मैं बोलूँगी कि आप खुद एक बार देखिए और समझिए, क्योंकि वर्किंग कैपिटल की मैं बहुत सारी केस स्टडी करा चुकी हूँ। अब गाइज नेक्स्ट वीडियो में हम नई case studies करेंगे, तो जो वर्किंग कैपिटल की है वो आप ज़रूर कमेंट में बताना कि आपको समझ आई है वर्किंग कैपिटल वाली केस स्टडी। और गाइज अगर आपकी कोई केस स्टडी है जो आपको नहीं समझ आ रही तो इंस्टाग्राम पर आप मुझे मैसेज कर सकते हो और पूछ सकते हो उस केस स्टडी का आंसर। अगर आपको कोई लाइन समझ नहीं आ रही तो वो भी पूछ सकते हो। आई होप आज की केस स्टडी आपको समझ आई होगी। अगर फिर भी कोई डाउट है तो इंस्टाग्राम पर अवेलेबल हूँ गाइज, आईडी है Tabita Massey. Thank you.